स्टूदेंट्स वेल्कम बाक टो माँ चानल इन दिस वीडियो आप विल डिसकस अबाट कोई नमबर 18 ऑफ एक्साइज 5.3 ठीक है इस्पारल इस मेड अप ओफ सक्सेशिव सामी सर्कल्स विच सांटर्स अल्टरनेटली एट ए अन बी मुझे क्या करने एक स्पारल बनाके दे फिर 1.5 फिर 2.0 ठीक है इस तरीके सब मुझे रेडियस दे गई है और सो और ऐसी आगे साथ अजा रहे है ठीक है एक है अगर मेरे पास कितने टोर्टल सेमी सर्कल्स बनाओं मैं ठीक है तो मिरे पास टोटल लेंथ क्या होगी मुझसे इक है ठीक है टोटल लेंथ पहला इस थाटीन है कि यहां पर घितना मिल रहा है । थीक है अब इन रेडियस से मुझे सीरीस बनती दीख रहे है एक बार मेरे पास इह एक बार यह एक बार यह अलग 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 यह दे रखी मुझे ठीक है तो पहला मैं कितना लेलू 0.5 फिर कितना हो जाएगा 1.0 फि अब मुझे क्या निकालना है लेंथ का मतलब क्या होता है circumference हम लगाएंगे circumference लगाएंगे circumference of circle का फॉम्ला क्या होता है two like two pi r होता है और चल्झे अब द्यान देते हैं अ इस बनाया उसने a 0.5 जे बनाया निफिर जब B को और इस रेडिया तो बनाया और पो स्यक्राइब रेडिया तो तो इसने यह तो कुछ नहीं करना है किसका मुझे सेमी सर्कल्स का एक बड़ी इसका फिर मैं निकालूंगे इसका फिर मैं निकालूंगे इसका फिर मैं निकालूंगे इसका तो मुझे निकालना पड़ रहा है लेकिन यह पूरा सर्कल्स नहीं हो रहा है क्या हो रहा है सेमी सर्कल्स हो गया वूह में निकाल के क्ल पास में किना हो चाहेगा मेरे पास में इसे आधा कर दूँन तो कितना है 2 2 πr मैंने आदा कर्टे डिवैड़ बेर 2 कर दूंगे तो कितना वजा से मेरे पास πr बचा ठीक है तो इस जो सेमिसर्पल होगा जो पहला जिसका रिए से 0.5 उसे लिए मैंने ठीक है पैलने कंप्रे पास कि अए मेरे पास क्या हो जाएक क्या हो जाएक dalुए इसके लिए पाई की जगह पर dot पाइ रहने देती हूं ठीक है और कितना स्टार्टंग वाला कितना धा 0.5 था तो मैंने यहाँ पर कितना रख दिया 0.5 मैं पॉइंट कैसे पॉइंट क्या हो जाएगा इसे लिख सकती हूं मैं वन पाइ लिख सकती हूं सिंप्ली ठीक है वन पाई लिख दिया मैंने ऐसी मेरे पास कितना हो जाएगा पाई आर एल्थरी कितना दे रिका था मुझे 1.5 है ठीक है रेडियस जगते 1.5 इंटू में क्या जाएगा पाई फिर क्या हो जाएगा ल 4 के लिए हो जाएगा अच्छा एक और चीज इससे सीरीज में सीरीज नहीं से रेडियस दे रखी थी मुझे मुझे जो सीरीज बनी कि हो तो मुझे L1 L2 L3 L4 से निकल कराईगी ठीक है तो यहां पर L4 हो जाएगा मेरे पास मैं L4 के लिए रेडियस कि पाई तो कितना हो जाएगा यह 2 पाई हो जाएगा ठीक है अब ऐसे ही सो अन आगर जाता जाएगा ठीक है ऐसे मैं कहा तक निकालूंगे मुझे दे रखाए L13 तक का निकालना है ठीक है बट L13 का मैं क्यों निकालूं मुझे उससे मतलब नहीं मैंने निकाल ठीक है सिफ मु फिर 2 pi हो रहा है ऐसी आगे जाता जा रहा है ठीक है, so all, ठीक है, यहाँ पर A मुझे क्या मिल गया है, 0.5 pi मिल गया है, D निकालूंगे तो क्या हो जाएगा, 1 pi माइनस 0.5 pi, तो कितना आजाएगा 0.5 pi, ठीक है, D कितना आ चुका, 0.5 pi आ चुका है, ठीक है, A आगे, D निका, आगे मेरे पास में, मैंने निकाल लिए, N है मेरे पास में, ठीक है, अब मुझे क्या चाहिए, इन सब को मुझे उसमे रखना है, फॉर्मले में, किसके फॉर्मले में, सम का फॉर्मले में, सम का फॉर्मला मुझे क्या होता है, अच्छे से पत्ता अ बाइखले निकाला ले यसी तरीके समय भाले तो मैं अ्यूंतल लगा सक्ती थे लिए फॉर्म लगए अंसे पि PPT हो जाएगा ठीक है एस 13 निकाल ला है मुझे तो यह मैंने लगा दिए यहाँ पर एस 13 इस इकोल स्टो 13 बाइटू इंटू में टू एक इतना है मेरे पास में 0.5 पाई तो 0.5 पाई प्लस एन माइनस वन तो कितना हो जागा 13 माइनस वन डी के लिए वाल्यू तो 0.5 पाई 0.5 पाई ठीक है डी के लिए वैल्यू ठीक है मैं ही कैंसल तो हो नहीं सकता हो तो 13 बाइटू को जोगे पैसर टेस रहेगा 13 बाइटू इंटू में 2 से मल्टिप्लाइ करूं कि 0.5 पाई तो कितना बन जाता है वन यह सिंप्ली में लिख दो पाई बन जाएगा वन पाई लिख 0.5 है मैं क्या लिख सकती हूं 5 और पॉइंट लिख सकती हूं 10 और साथ में कितना है पाई है ठीक है इससे मैं सॉल्व करती हूं 2 5 जा 10 2 6 जा 12 ठीक है 5 से 5 कैंसल क्या बचा सिर्फ 6 पाई बचा तो मैं इस तरीक से लिख सकती हूं next step में 13 बाइटू इंटू में देखो 6 प 7 मुझे कोईशन में हिंट में दे रखा है कि आपको यहीं पुट करना है ठीक है देखो 7 7 कैंसल हो चाएगा 2 1 2 2 से कितने टाइमस चाहेगा 11 टाइमस में क्या बचा मेरे पास में next step में 13 इंटू 11 बचा ठीक है और 13 इंटू 11 मुझे 11 का मुल्टिप्लाइब ले ट्रिक भी 143 cm तो मेरा यह आंसर होगा कितना 143 cm ठीक है एक बार आवा कुश्चन को बता देती हूं इस कुश्चन में मुझे यह था क्या आपको बनाना है इस पैरल में क्या था आपको अलगला सर्कल लीकि बनाना है एक बारी ए फिर बी इस तरीके से बनाना था पहले जब मैंने एक को लिया तो मुझे इसके लेंथ का सम निकालना है फिर बी वाले को भी लेना है फिर ए वाले को भी मतलब मुझे इन लेंथों को प्लस करना है कि 13 में ऐसा समी सर्कल बनाऊ तो कितना हो जाएगा ठीक है उसके निकाला मैंने मुझे रेडियस दे रखी ठीक है मैंने सर्कंफ मतली 1 प्रवाइब दीटे लिए फिग लिए 1.5 फिग दीटे लिए ठीक है ऐसी मिने बाइब 13 तक कर निकाला चाहिए था पर्वाइब नहीं निकाला मेरा 4 से काम हो जाता इसलिए ठीक है मैंने लेंथ निकाली मेरे पास यी सीरीज बनके तयार होगे इस सीरीज से मैंने निकाला डी निकाला सम का फॉर्मला मुझे बहुत अच्छे से पता है क्योंकि हम ये एक्साइज के 18 कोशन में पहुच चुके हैं ठीक है तो एसन का मैंने फॉर्मला लगाया सारी वेल